आज स्री लंका ने जो हो अफिशली जो हो एशिया कप की तैयारी शुरू करती है एशिया कप पाकिस्तान में नहीं बलके पाकिस्तान ही एशिया कप में नहीं होगा हमारी जो पाकिस्तानी जनरलिस्ट हैं वो लोगों को जूट बोल बोल के जी बीसी सी आई की हार होगे एप कोई नहीं बोला के जी खेलो खेलो ये वाला सिस्टम कोई नहीं है उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट का बेड़ा गरक कर दिया और अब नजम से थी अभी एग या दो मैक्सिनम शाद राव तक हो सकता है ये वर्ल्ड कॉप से बाइकाट करने लगे हैं जो अभी लेटास मेजबानी पाकिस्तान कर रहा है और इसका विवाद रुकने का नाम नहीं ले रहा आपको बता दें कि ACC अधियक्षु जय शान पाकिस्तान के भिना ही इस टूर्नवेंट को करवाने का प्लान बना लिया है शान है पाकिस्तान की हाइब्रिड मॉडल को अपनाने से इनकार क एशिया क्रिकेट काउंसिल ने इस टोर्नमेंट का आयोजन श्री लंका में करवाने का फैसला किया है और इसकी तैयारी भी शुरू हो चुकी है अगर पाकिस्तान को एशिया कब में हिस्सा लेना है तो उसे श्री लंका में ही खेलना होगा अगर पाकिस्तान इस विकल्प को स इस साल एशिया कप की मेजबानी का अधिकार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पास है। आकिरी फैसला एएसिसी की बैठक में लिया जाएगा। इस कबर को सुनने के बाद पाकिस्तानी मीडिया का क्या रियक्शन है। आईए देखते हैं। आईसिसी आगया भाई अब मामला सेट हो जाएगा और आईसिसी कुछ देने के लिए बतानी क्या देने के लिए पिसीबी को आया हुआ है। आईसिसी कुछ देने के लिए नहीं आया हुआ था ठीक है। वह आपने सुना हुआ है ना के खाया पिया कुछ भी नहीं बिल भी बरना पड़ा। ठीक है। तो पिसीबी ने सब वेट कर रहे थे कि अभी इसीसी के जब आएगा मीटिंग होगी पिसीबी जब प्रेस करेगा। हमें पता चलेका क्या हुआ। पिसीबी ने क्या ठट कलास किसम की प्रेस रिलीज की है। जिसमें पिसीबी ने लिए लिखा हुआ हैा कि ICC के चेर्मेन आई जी बड़ा अच्छा खाना वगरा यहां पर उनने खाया बहुत सारे किले देखें भाई साथ मसाज़त की सेर की बाकी इदर उदर गे चिड़िया गर में गे और बड़ा उनने जाय किया और आप वो हुशी हुशी वापस जा चुके है यार कोई तमाशा है यह क्या मज़ाक है पूरे दुनिया वेट कर रही है यार ICC का चेर्मेन पाकिस्तान में क्या हुआ है क्या बात हुई है आप ये बताओ कि आपके साथ क्या डिसकेशन हुई है इस श्याकप के हवाले से तो नहीं चले हम मानते हैं कि उनका मामला नहीं है वर्ल्ड कप के हवाले से क्या बात हुई है और कोई प्रेस रिलीज में बात ही नहीं है कल से लेकर जूटी खबरें फ़लाई जा रहे थे जैनलिस्ट और पीसीबी के कुछ आफिशल्स कि आप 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 लोगों को यह समझने में टाइम लगेगा कितना टाइम आपको लग आसकता और आई सीसी एक हमारे बोड के लिए या किसी और एक दो बोड के लिए बिसीसी आई को नाराज ही नहीं कर सकता आई सीसी को जो रेवन्यू आता है वो एटी परसेंट से ज्यादा बिसीसी आई से आता है यह जो पैसे आई सीसी अगर सो रुपया मिलता है ना आई स सब्सक्राइब करते हैं जहां से आपको पैसे आ रहे होंगे आप उसको कभी नाराज नहीं करेंगे लेकिन दूसरी कंट्रीज को यह इंपक्ट पड़ेगा ना आपका भागने वाली टीम है यह बाढ़ने आएमने हम पाक्स्तािन कृकिटकर डेट यह बागने सब्सक्राइब कर बेड़ा करने हम पाकशान गरत करने तक मिश्य सथी मुझे बहुत बेड़ा गरक करने वाली बात कर नजम सेठी गंजा ये पाकि मुझे बहुत ज़रा वाट चड़ा है इस बंदे पे बाइजान मुझे बात दो ज़र ठारा में दो ज़र ठारा में एश्या कप होना था इंडिया में लेकिन नजम सेठी ने जी या आई थिंक तब कोई और था शहर यार हां से शायद उन्हें बोला कि जी हम लोग नहीं होएंगे इंडिया ने वर्ल्ड कप एश्या कप खेलने यह करेंगे वह करेंगे श्या कप चला गया यूए में दो जार पाइजान है अगर यह वले इस चाप यूए में चला जाएगा तो कौन सी मोध पाड़ गय पाइजान आप चुटी करके जा सकते हो लेकिन हमें जल्द और जल्द यह चीज़ बताई जाए लेकिन अफिशली पर पाकसान आउट हो गया है क्योंकि यह लोग आप नहीं मानेंगे इन्हों ने जो अपना हाइब्रेड मार्न दिया हुआ था वह तो रिजक्ट हो गया व यह और बात भाकर आपको बताता हूं अगर अभी पाकिस्तान इश्या कप स्रेलंका में पाकिस्तान में इडिया में फिर खं चालेंगे किंपेंट और धर्यॉद जा लूट यह जाए ठीरहें फिर लिख के दे रहों चैंपने ट्रफी भी हाथ से जयेगी बाइब हाथ से जाएंगी पाकिस्तान क्रिकेट का गल्द इंपक्ट पड़ेगा वर्ल क्रिकेट पे नज्यम सेठी सार कल को दफ़ाव होजेगा कल को ये गंजा चला रिए गाए पहले रमीज राजा था वो कितनी आगर चोड़ी लगाता था मैं ये कर दूँगा वो कर दूँगा किदर गया वो रमीज राजा BCCI सचीव जैशा जो एशियन क्रिकेट काउंसल यानी ACC के भी प्रमुख हैं वो बाबर आजम एंड कमपनी के बिना ही एशिया कप कराने की योजना बना रहे हैं हाला कि इस पर रंतिम फैसला भी नहीं हुआ है इस हफते एशिया कप के भविशे को लेकर कोई न कोई फैसला जरूर आएगा BCCI और श्रिलंका क्रिकेट बोर्ड के बीच मजबूत संबंध हैं और BCCI चाहता है कि ये टोर्नमेंट श्री लंका में ही हो इसके लिए BCCI ने एक तरह से वीटो कर दिया है ACC की अगली बैठक में PCB प्रमुख नजम सेटी को सपस्ट संदेश दिये जाएग कि पाकिस्तान में टोर्नमेंट नहीं होगा आपकी राय में एशिया कप कहां पर होना चाहिए कॉमेंट करके जरूर लिखें मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो में तब तक के लिए जहें